नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका drishti ias के InFocus प्रोग्राम में। मेरा नाम है मनीष। हाल ही में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने चार प्रमुख अंतरिक्ष परियोजनाओं को मंजूरी प्रदान कर दी है, जिसमें एक अंतरिक्ष परियोजना विशेष रूप से खास है जिसका नाम है शुक्र ऑर्बिटर मिशन। शुक्र ग्रह का अध्ययन पृथ्वी के बारे में हमारी समझ को विशेष तौर से प्रभावित कर सकता है, पृथ्वी के बारे में हमारी समझ को बढ़ा सकता है, पृथ्वी पर हमारे जीवन की समझ को बढ़ा सकता है। इसलिए शुक्र ऑर्बिटर मिशन विशेष रूप से खास होने वाला है। आज InFocus के प्रोग्राम में शुक्र ऑर्बिटर मिशन के बारे में संपूर्ण जानकारी हासिल करेंगे। सबसे पहले देखते हैं इस पूरे टॉपिक के अंतर्गत हमारी चर्चा के सामान्य पक्ष क्या रहने वाले हैं। सबसे पहले उस खबर को विस्तार से जानना है जिसके कारण ये पूरा टॉपिक चर्चा में है। इसके बाद देखेंगे कि Venus Orbiter Mission यानी शुक्र ऑर्बिटर मिशन वस्तुतः है क्या, इसके बारे में सामान्य जानकारी हासिल करने के बाद देखेंगे कि शुक्र ग्रह का अध्ययन करना क्यों आवश्यक है, शुक्र ग्रह से जुड़े हुए जो अन्य मिशन है, जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मिशन है, चाहे वो यूरोपियन स्पेस एजेंसी का मिशन हो, चाहे नासा के मिशन हो, वे कौन से मिशन है और भारत के अन्य अंतरिक्ष संबंधी प्रोजेक्ट परियोजनाएं कौन सी हैं जिनको हाल ही में केंद्र सरकार ने, केंद्रीय कैबिनेट ने मंजूरी प्रदान की है। इसके बाद आपके लिए एक अभ्यास प्रश्न होगा जिसका उत्तर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके देना होगा। ये जो पूरा विषय है यूपीएससी की मुख्य परीक्षा के सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र तीन से जुड़ता है, उसके विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी खंड से जोड़ करके आप इसे देख सकते हैं। हम आगे बढ़े उससे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए और बेल आइकन दबाइए ताकि हमारे सभी प्रोग्राम का नोटिफिकेशन आपको मिल सके, इन प्रोग्राम से आप जुड़ सके, इनका लाभ उठा सके। साथ ही इन सभी प्रोग्राम की पीडीएफ फाइल आपको InFocus drishti ias के टेलीग्राम चैनल पर उपलब्ध कराई जा रही है। डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाकर आप पीडीएफ फाइल डाउनलोड कर सकते हैं। तो सबसे पहले खबर को विस्तार से जानना है, लेकिन उससे पहले आपके लिए एक सूचना है और सूचना यह है कि drishti ias संस्थान अपनी अलग-अलग शाखाओं पर आईएएस जीएस फाउंडेशन कोर्स प्रारंभ कर रहा है। ये कौन-कौन सी शाखाएं हैं? ये शाखाएं हैं करोलबाग, प्रयागराज, जयपुर, लखनऊ और इंदौर। इन सभी शाखाओं पर आईएएस जीएस फाउंडेशन कोर्स प्रारंभ हो रहा है। इनके दिनांक और समय यहाँ पर लिख दिए गए हैं। आप इस पूरी पिक्चर का, इस पूरी स्लाइड का एक स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं ताकि आपको जानकारी प्राप्त करने में किसी प्रकार का कंफ्यूजन न रहे। साथ ही आप इन शाखाओं पर जाकर के अपने एडमिशन को इसमें सुनिश्चित कर सकते हैं और सफलता की दिशा में अपना पहला कदम बढ़ा सकते हैं। इसके अलावा आप एक नंबर पर कॉल भी कर सकते हैं। कौन सा नंबर है हमारा? Eight seven five zero one, eight seven five zero one. एक बार फिर से नंबर बोल देता हूं, क्या नंबर है जहां पर कॉल करके आप इन सभी कोर्सेज के बारे में जानकारी हासिल कर सकते हैं, अपने एडमिशन को सुनिश्चित कर सकते हैं। Eight seven five zero one, eight seven five zero one, ये हमारा नंबर है, इस पर आप कॉल कर सकते हैं। चलिए अपने खबर की तरफ बढ़ते हैं और हमारी खबर जैसा कि आपको बताया शुक्र ऑर्बिटर मिशन से जुड़ी हुई है। क्या खबर है? शुक्र ग्रह पर फोकस करने के लिए भारत शुक्र ग्रह पर एक मिशन भेजने की तैयारी में है। शुक्र ग्रह पर मिशन भेजना इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि शुक्र ग्रह को पृथ्वी की जुड़वा बहन भी कहा जाता है, ट्विन सिस्टर भी कहा जाता है। पृथ्वी ग्रह और शुक्र ग्रह में समानता होने के कारण केंद्रीय मंत्रिमंडल ने हाल ही में 18 सितंबर को चार प्रमुख अंतरिक्ष परियोजनाओं को मंजूरी प्रदान की है, जिसमें से एक महत्वपूर्ण परियोजना शुक्र ऑर्बिटर मिशन से जुड़ी हुई है। ISRO का पहले भी इससे संबंधित, इस तरह की परियोजनाओं से संबंधित अनुभव रहा है। जब ISRO ने यानी भारतीय अंतरिक्ष एजेंसी ने वर्ष 2014 में एक सफल मंगल ऑर्बिटर मिशन भेजा था और इस प्रकार से शुक्र ऑर्बिटर मिशन भारत का दूसरा ग्रहीय मिशन होगा, ऐसा मिशन होगा जो किसी अन्य ग्रह की सामान्य तौर से जानकारी हासिल करने के लिए भेजा जाएगा। इसके लिए एक सीमा रेखा भी, एक समय सीमा भी तय की गई है। क्या समय सीमा तय की गई है? Venus Orbiter Mission यानी शुक्र ऑर्बिटर मिशन को मार्च 2028 तक प्रक्षेपित करने की योजना है। मार्च 2028 तक इसको लॉन्च कर दिया जाएगा। ये हमारी खबर है। अब हम इस खबर को विस्तार से जानते हैं। सबसे पहले यही देखते हैं कि जो Venus Orbiter Mission या शुक्र ऑर्बिटर मिशन है उसका सामान्य उद्देश्य क्या है। उसका उद्देश्य है शुक्र ग्रह के चारों ओर कक्षा में एक वैज्ञानिक अंतरिक्ष यान स्थापित करना, यानी एक साइंटिफिक स्पेसक्राफ्ट स्थापित करना शुक्र ग्रह की कक्षा में। क्यों स्थापित करना? ताकि शुक्र ग्रह की सतह, उपसतह, वायुमंडलीय प्रक्रियाओं और उसके वायुमंडल पर सूर्य के प्रभाव का अध्ययन किया जा सके। यही इसका महत्वपूर्ण उद्देश्य है। इसके लिए एक बजट निर्धारित किया गया है। कितना बजट निर्धारित किया गया है? 1236 करोड़ रुपए का बजट निर्धारित किया गया है, जिसमें से अंतरिक्ष यान यानी स्पेसक्राफ्ट पर आठ सौ चौबीस रुपए खर्च होंगे। अगर हम अंतरिक्ष यान की तैयारियों के बारे में देखें तो इसकी पुष्टि ISRO के अधिकारियों ने की है कि अंतरिक्ष यान का पूरा का पूरा डिजाइन तैयार हो चुका है, यानी स्पेसक्राफ्ट का डिजाइन तैयार हो चुका है। मिशन में शुक्र ग्रह पर उतरना शामिल नहीं होगा, यानी शुक्र ऑर्बिटर मिशन के माध्यम से किसी भी प्रकार का रोवर शुक्र ग्रह पर नहीं उतारा जाएगा, बल्कि स्पेसक्राफ्ट को शुक्र ग्रह की कक्षा में स्थापित किया जाएगा और इसी कक्षा में अंतरिक्षयान शुक्र ग्रह की परिक्रमा करेगा और वायुमंडल से ही माप लेगा, यानी अलग-अलग तरह के जो माप होंगे, अलग-अलग तरह के मेजरमेंट होंगे, वो कक्षा से ही पूरा करेगा। इस मिशन को एक नाम भी दिया गया है, जो शुक्र ऑर्बिटर मिशन है या Venus Orbiter Mission है, इसका नाम होगा shukrayaan 1।
इसका महत्व यह है कि भारत के अंतरिक्ष कार्यक्रम में एक महत्वपूर्ण प्रगति का, एक प्रोग्रेस का ये प्रतिनिधित्व करता है। शुक्र ग्रह का अध्ययन करना क्यों जरूरी है? क्योंकि शुक्र ग्रह की पृथ्वी से बहुत सी समानताएं स्थापित होती हैं। पृथ्वी से समानताएं स्थापित होने के साथ साथ ये भी माना जाता है कि एक समय ऐसा था जब शुक्र ग्रह रहने योग्य था, वहां पर बसावट संभव थी, लेकिन समय के साथ शुक्र ग्रह में इस तरह के परिवर्तन आए कि शुक्र ग्रह पर रहना संभव नहीं हुआ। तो उन परिवर्तनों को अगर हम जान लें तो हमारी जानकारी बढ़ेगी, क्योंकि पृथ्वी के बारे में भी है ना ऐसा माना जाता है कि एक समय बाद, चाहे वो हजारों साल बाद समय आए, चाहे लाखों साल बाद समय आए, एक समय ऐसा आ सकता है कि पृथ्वी बसावट के योग्य न रहे, रहने के योग्य न रहे। इसलिए अगर हम शुक्र ग्रह के परिवर्तनों को पहले से ही जान लें तो पृथ्वी के बारे में हमारी जानकारी और भी ज्यादा व्यापक हो सकती है। पृथ्वी पर रहने की दशाओं के बारे में हमारी जानकारी व्यापक हो सकती है। पृथ्वी पर सस्टेनेबिलिटी, हमारी लगातार सततता को बनाए सततता को बनाए रखने के अंतर्गत हमारी जानकारी बेहतर हो सकती है। इसलिए पृथ्वी के विकास को समझने के लिए शुक्र ग्रह का अध्ययन करना विशेष रूप से महत्वपूर्ण है। शुक्र ग्रह का अध्ययन करने से पृथ्वी के विकास और किसी ग्रह को रहने योग्य बनाने वाले कारकों के बारे में जानकारी मिल सकती है। शुक्र ग्रह को कभी संभावित रूप से रहने योग्य माना जाता था, फिर इसमें तुलनात्मक परिवर्तन आए और उन परिवर्तनों का अध्ययन करना विशेष रूप से जरूरी है ताकि हम तुलनात्मक ग्रह ग्रहीय अध्ययन को, प्लेनेटरी स्टडी को बढ़ावा दे सके और उसके लिए प्लेनेटरी स्टडीज के लिए, तुलनात्मक ग्रहीय अध्ययन के लिए महत्वपूर्ण होगा ये मिशन। शुक्र ग्रह की पृथ्वी से बहुत सी समानताएं स्थापित होती हैं, जैसे आकार को लेकर, द्रव्यमान को लेकर, आयतन को लेकर, घनत्व को लेकर के पृथ्वी से समानता है। शुक्र ग्रह का भी जो वायुमंडल है वो घना है, सल्फ्यूरिक एसिड के बादल देखने को मिलेंगे और शुक्र ग्रह की जो सतह है वहां पर भी अत्यधिक दबाव की स्थितियां आपको देखने के देखने को मिलेगी। हालांकि पृथ्वी पर जो समुद्र तल का जो दब एक तरह से दबाव रहता है उससे ज्यादा दबाव वहां पर आपको लगभग नब्बे गुना दबाव देखने को मिलेगा। अंतर तो देखने को मिलेगा लेकिन एक दबाव की स्थिति देखने को मिलेगी। तकनीकी प्रदर्शन के अंतर्गत अगर देखा जाए तो शुक्र मिशन भारत की तकनीकी क्षमताओं और वैज्ञानिक विशेषज्ञता का भी एक महत्वपूर्ण प्रदर्शन है। दीर्घकालिक चिंताएं इस मिशन से क्या जुड़ी हुई है? ISRO प्रमुख जो एस सोमनाथ है उन्होंने इस बात पर जोर दिया है कि समय के साथ पृथ्वी ग्रह शुक्र की तरह बन सकती है और उन्होंने ग्रहीय परिवर्तनों के अध्ययन के महत्व पर प्रकाश डाला। इस ग्रहीय अध्ययन के अंतर्गत हम ये मानते हैं कि अगर शुक्र ग्रह में होने वाले परिवर्तनों को हमने जान लिया तो पृथ्वी के बारे में हमारी जानकारी बढ़ेगी। यही इसलिए शुक्र ग्रह का अध्ययन विशेष रूप से महत्वपूर्ण हो जाता है। शुक्र से जुड़े हुए अन्य मिशन कौन से हैं? नासा का एक महत्वपूर्ण मिशन है एक जो कि जिसको हम मेरिनर कहते हैं। दो दिसंबर उन्नीस सौ बासठ में शुक्र के पास से गुजरने वाला ये पहला अंतरिक्ष यान था, पहला स्पेसक्राफ्ट था जिसका नाम है मेरिनर, दो दिसंबर उन्नीस सौ बासठ में। इसी प्रकार से यूरोपियन स्पेस एजेंसी का वीनस एक्सप्रेस ने।
शुक्र ग्रह के आयन मंडल और वायुमंडल का विश्लेषण किया है। इसी प्रकार से जापान के अकात्सुकी अंतरिक्षयान स्पेसक्राफ्ट ने शुक्र ग्रह की कक्षा से ही सक्रिय रूप से वर्तमान में यह अध्ययन कर रहा है। ये वर्तमान योजना है। इसी तरह से नागा, नासा के जो अगले मिशन है, जो अमेरिकी स्पेस एजेंसी है नासा, उसके कुछ अगले मिशन है जो शुक्र ग्रह का अध्ययन करेंगे और उनका नाम है वेरिटास और डेविंसी। इसी के अलावा भविष्य की कुछ महत्वपूर्ण परियोजनाएं हैं जो शुक्र ग्रह से जुड़ी हुई है, जैसे rocket lab, Massachusetts यूनिस इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी की Venus लाइफ फाइंडर और साथ ही यूरोपियन स्पेस एजेंसी का एनविजन इन परियोजनाओं से जुड़ा हुआ है जो शुक्र ग्रह का भविष्य में अध्ययन करेंगे। वे कौन सी परियोजनाएं हैं जिन्हें केंद्रीय मंत्रिमंडल ने, केंद्रीय कैबिनेट ने हाल ही में मंजूरी प्रदान की है, उनके बारे में भी एक जानकारी हासिल करना, कर लेना हमारे लिए सही रहेगा। जैसे chandrayaan 4 को मंजूरी प्रदान कर दी है, chandrayaan 4 के मिशन को मंजूरी प्रदान की गई है। chandrayaan 4 चंद्रमा पर उतरने, नमूने एकत्र करने, सैंपल एकत्र करेगा और उन्हें पृथ्वी पर वापस लाने पर ही केंद्रित होगा। इसी प्रकार से भारतीय अंतरिक्ष स्टेश-, स्टेशन को स्थापित किया जा सकेगा ताकि वैज्ञानिक अनुसंधान की सुविधा को स्थापित किया जा सके अंतरिक्ष में भारतीय वैज्ञानिकों के लिए। और इस मिशन के पहले चरण को दिसंबर 2029 तक पूरा कर लेना है और इसी के अनुसार gaganyaan mission को भी संशोधित करना है, उसको भी अपडेट करना है, जिसका नाम है gaganyaan mission अपडेट। इसी तरह से अगली पीढ़ी के प्रक्षेपण यान जिसको नाम दिया गया है सूर्य, उसको भी स्थापित करना है। मंत्रिमंडल ने एक नए प्रक्षेपण यान को मंजूरी प्रदान की है जो कि पृथ्वी की निचली कक्षा में भारत के द्वारा जो अलग-अलग प्रक्षेपण यानों के माध्यम से कितने वजन के पेलोड स्थापित करने हैं उसके अंतर्गत भारत की क्षमताओं को बढ़ा देगा। पहले से भारत की जो क्षमता है वो पृथ्वी की निचली कक्षा के लिए ISRO की क्षमता 10 टन पेलोड को स्थापित करने की है, अब ये 30 टन इसकी क्षमता को बढ़ा देगा। इस, इसलिए इस प्रक्षेपण यान जिसका नाम सूर्य होगा, अगली पीढ़ी का प्रक्षेपण यान होगा। इस परियोजना के लिए 8,229 करोड़ रुपए खर्च करने का प्रावधान किया गया है और इस परियोजना के 96 महीने में पूरा होने की उम्मीद है। तो ये सामान्य जानकारी हमने चार परियोजनाओं की भी जान ली जिन्होंने, जिनको केंद्रीय मंत्रिमंडल ने मंजूरी प्रदान की है। अब इससे संबंधित एक प्रश्न देखते हैं। प्रश्न क्या है? Venus Orbiter Mission को कब तक प्रक्षेपित करने की योजना है? आपके ऑप्शंस हैं मार्च 2025 तक, मार्च 2026 तक, मार्च 2027 तक या मार्च 2028 तक। इस प्रश्न का उत्तर भी आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर दीजिए और फिर से एक नए सेशन में आपसे मुलाकात होगी। धन्यवाद।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।